वही मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री शिवराथ सिंग चौहान ने कहा कि एहंकारी आम आदमी पार्टी हो गई है। केजरिवाल एहंकार से भरे व्यक्ति हैं। आपके लोग एक बेती के साथ दुर्वेवहार करते हैं। आप अपनी राजसभा सदस्ट को न्याय देने के बचाए दुर्वेवहार करने वाले को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। आप इमानदारी का चोला पहने राजनीती में आए सबसे बड़े बेईमान हैं। एहंकारी आदमी पार्टी हो गई है। केजरिवाल अहिंकार सभरे व्यक्ति और ऐसी धूर्टता करते हैं। जगड़ा उनके पार्टी के अंदर का। केजरिवाल को तो यह जवाब देना चाहिए। कि अगर कोई महला जो उन्हीं की पार्टी की राजसभा सदस्टे हैं। आप एहिंकार इतना कि आपबात करने से इनकार कर देते हैं। न केवल बात की बलके आदमी, आपके लोग एक बेटी के साथ, एक बेहन के साथ दुर्वयोहार करते हैं और जो खबरे हैं वो तो आशेर चेकित करते लיने बाली है। दुर्विवार भी के वल सब्दों का नहीं पिटाई जैसी चीज़ें भी होती है आप अपनी राजसभा सदस को नयाय देने के बजाए दुर्विवार करने वाले को बचाने की कोस्स कर रहे है महला का अपमान कहा भारती संस्कृति और संस्कारों में केजरी वाल जी याद रखना ये वो भारत है जा एक दुर्वब्दी का अपमान हुआ था तो महा भारत हो गया था और वन से सहिद विनास हो गया था दुर्विवार करने वालों का ना तो आप बचोगे ना आपकी पार्टी बचेगी और नोटंकी कैसी जगड़ा आपका आपके घर का आपके परिवार का और प्रदर्शन करने हमारे आ रहे हूं ये धूर्टता नहीं तो क्या है इमानदारी का चोला पहन के राजनिती में आए सब सब बड़े बेइमान हो आप और धूर्टता की पराकास्ठा है आप में इसलिए आपका भलानी होने वाला ये एहंकार और बेइमानी आपको ले डूबेगी